चार सालों में एक बार वर्ल्ड कप आता है, पांच सालों में एक बार लोकसभा के चुनाव आते हैं। पांच सालों तक आपने क्या किया? आपको क्यों नहीं पता कि gourav vallabh जातीय जनगणना की बात जब आप उठाएंगे तो gourav vallabh जैसे लोग विचलित हो सकते हैं? आपको क्यों नहीं पता कि vijender singh को अगर आप लोकसभा टिकट डिनाई करेंगे किसी एक सीट से तो वो विचलित हो सकते हैं?
Congress पार्टी ने सामाजिक न्याय के प्रश्न को रायपुर अधिवेशन में उठाया तो gourav vallabh जी वहां मौजूद थे। उन्होंने पार्टी के अंदर इस पर कोई डिबेट नहीं की कि जाति जनगणना के प्रश्न पर हमें आगे नहीं बढ़ना चाहिए, लगातार इसके साथ थे। अचानक उन्हें 24 घंटे में समझ में आया कि नहीं नहीं ये तो ठीक नहीं है। विपक्ष के परिसर, परिसर में मीडिया भी होता है, विपक्ष के परिसर में चुनाव आयोग भी होता है, विपक्ष के परिसर में न्यायपालिका भी होती है, जो सरकारों पर अंकुश लगाते हैं।
दलित आदमी जो चमार, धोबी, वाल्मीकि, ये लोग कहें आके कि हाँ Congress हमारी पार्टी है। जो सीवर में आदमी, आदमी उतर रहा है वो कहे कि हाँ Congress मेरी पार्टी है, मेरी आवाज़ उठाती है।
नमस्कार, मेरा नाम है निवेदिता शांडिल्य और आप देख रहे हैं Molitics। जिस तरह से Congress को छोड़ करके नेता जा रहे हैं, उसे अब दल बदल की जगह पलायन कहा जा रहा है। रिकॉर्ड भी बनने लगा है। दो दिन में तीन नेता छोड़ के गए और कोई छोटे मोटे नेता नहीं थे, उसमें पूर्व boxer vijender singh हैं, sanjay nirupam हैं और साथ ही साथ अब तो gourav vallabh ने भी जाकर के भाजपा ज्वाइन कर लिया है। क्या Congress अपनी पार्टी को बचा नहीं पा रही है? क्योंकि कहा जा रहा है भाजपा के अंदर बहुत ताकत है, बहुत पैसा है, लेकिन कई पार्टियां ऐसी हैं जो कि लड़ाई भी कर रही हैं, लेकिन Congress एक तरह से लग रहा है कि अपनी पार्टी को बचाने में नाकाम है। हमारे साथ हैं संदीप जी, नीरज जी, पंकज जी हैं। सबसे पहले संदीप जी, क्योंकि आप बहुत क्लोजली विपक्ष को वॉच करते हैं, उनकी खबरों को देखते हैं, क्या Congress लगातार, आप देखें चुनावों से पहले बाकी पार्टियां खुद को मजबूत कर रही हैं, ये कमजोर होते जा रहे हैं, कोई रोक नहीं पा रहा है अपने ही लोगों को बाहर जाने से?
देखिए, ऐसे लोग Congress से छोड़कर जा रहे हैं जो आ, कभी भी Congress को अपने Congress को अपना परिवार या अपने विचारधारा, जो Congress की विचारधारा है उससे मेल वो कभी खाते ही नहीं थे। और आज जो लड़ाई rahul gandhi, Mallikarjun Kharge, पूरी Congress लड़ रही है, सामाजिक न्याय की लड़ाई, जिसमें दलितों को, पिछड़ों को, आदिवासियों को हक, हक दिलाने की लड़ाई जो Congress पार्टी लड़ रही है। और ये, ये लोग वो, वो लोग हैं जो कभी भी चाहते ही नहीं थे कि दलित, पिछड़े, अल्पसंख्यक, आदिवासी समाज को कभी हक मिले। तो ये मुख्य धारा की जो लड़ाई है, जिसमें कहते हैं कि दलितों के अधिकार, आदिवासियों के अधिकार, जो दलितों को पानी पीने से रोकना, घोड़ी चढ़ने से रोकना, ऐसे तमाम इन मुद्दों को लेकर वो पहले से ही इन, इन चीज़ों के पक्ष में थे कि ऐसा होते रहना चाहिए। मतलब जो सवर्ण समाज की आइडियोलॉजी है उससे वो लोग तालमेल खाते थे और उसी मनुवादी मानसिकता के ये लोग हैं जो लगातार इस तरीके के षड्यंत्रों को Congress का नुकसान पहुंचाते हुए आ रहे हैं।
नहीं, अगर ऐसा है संदीप जी, ये बताइए, आप कह रहे हैं पहले से इनका था, तो फिर Congress ने खुद एक्शन क्यों नहीं लिया? क्यों वेट करती रही कि ये लोग खुद से छोड़ करके जाएं?
देखिए, वो तो Congress, Congress की अपनी जो राजनीति है उस तरीके से उसमें किस, किसको पद दिए, Congress ने तमाम पद भी इन लोगों को दिए और आ, कई मंत्री भी रहे, कई प्रव-, पर, राष्ट्रीय प्रवक्ता भी रहे और इसमें दो दो बार टिकट भी दिए लोगों को। लेकिन आप देखिए, मुख्य अब जो लड़ाई सामाजिक न्याय की लड़ाई लड़ रही है, इससे दिक्कत है। rahul gandhi की इसी लड़ाई से तमाम ऐसे लोगों को दिक्कत है जो नहीं चाहते दलितों को समान अधिकार मिले, क्योंकि rahul gandhi चाहते हैं कि देश के अंदर सबको समान अधिकार मिले, जो चाहते हैं कि पचास परसेंट का कैप है वो हटे। तो इस लड़ाई के साथ ये लोग नहीं जुड़ना चाहते, ये चाहते हैं कि देश के अंदर वही मनुवादी व्यवस्था की तरह शासन बना रहे।
नीरज जी, ये जो बात कह रहे हैं और जो मैंने सवाल पूछा था वही आपसे पूछूंगी। अगर ऐसा पता चल रहा है पहले ही विपक्ष के नेताओं को कि ये नेता लग रहा है हमें धोखा दे सकता है, तो उसे आप और बड़े-बड़े पोस्ट दे दे रहे हैं और बाद में कह रहे हैं ये तो ऐसा ही था, इनका निकलने से कोई नुकसान नहीं है। अगर ऐसा है तो आपने खुद एक्शन क्यों नहीं लिया? क्या Congress कमजोर पड़ रही है? क्योंकि कई पार्टियां ऐसी हैं विपक्ष की जो कि लड़ाई लड़ रही हैं, लेकिन Congress तो बिल्कुल लग रहा है गिव अप कर चुकी है।
देखिए, अशोक चौहान जब छोड़कर गए तो rahul gandhi ने एक ट्वीट किया, उन्होंने कहा कि अशोक चौहान सोनिया गांधी जी से मिले, बड़े उदास थे, कह रहे थे कि भाई जेल नहीं जाना चाहता मैं, इस कारण से भाजपा में शामिल हुआ। अब gourav vallabh जा रहे हैं तो gourav vallabh मनुवादी हैं, gourav vallabh जातीय जनगणना के साथ आगे नहीं बढ़ सकते हैं, इससे उनको दिक्कत है, इसलिए gourav vallabh जा रहे हैं। विजेंद्र जा रहे हैं क्योंकि विजेंद्र अवसरवादी थे, विजेंद्र को एक जगह से टिकट नहीं मिला तो विजेंद्र चले गए। ये सारे आरोप Congress के समर्थक और Congress के नेता लगा सकते हैं, लगा रहे हैं। राजनीति में आरोप प्रत्यारोप चलते रहते हैं। सवाल ये उठता है कि कौन सा समय चल रहा है ये? आपके चुनाव दो, तीन, चार, पाँच सालों बाद होने वाले हैं क्या? दो महीने बाद चुनाव होने वाला है और आपका कोई परिष्करण ही नहीं है। आपके जो बड़े-बड़े नेता जो टीवी पर आकर आपके लिए पक्ष रखा करते थे, जो जीरो गिनवाते थे विपक्ष की पार्टी के प्रवक्ता को, वो प्रवक्ता छोड़कर जा रहा है। vijender singh जो महिलाओं पहलवानों के जो प्रोटेस्ट हुए थे उसमें सबसे ज्यादा मुखर रहा, वो छोड़ के जा रहा है एक रात पहले। और आप ये कह दें कि भाई ये लोग अवसरवादी हैं, ये लोग मनुवादी हैं, ये लोग ऐसे ही थे, ये लोग लड़ाई में शामिल नहीं हो सकते, बात बिल्कुल सही हो सकती है, लेकिन जो समय है वो बिल्कुल गलत है। और Congress पार्टी को और Congress पार्टी के लीडरशिप को इस बात से बिल्कुल भी आ, मतलब आप फ्री नहीं छोड़ सकते, आज़ाद नहीं छोड़ सकते कि उनसे ये पार्टी संभाली नहीं जा रही है, उनसे लोग संभाले नहीं जा रहे हैं। अरे भाई, क्रूशियल समय चल रहा है, इलेक्शन चल रहा है, परसेप्शन का पूरा गेम होता है और मोदी की जो राजनीति है वो तो परसेप्शन पे ही चलती है, जो जनधारणा बनती है। अब जनधारणा क्या बन रही है आपके खिलाफ आपको पता ही नहीं है। इसका मतलब यह है कि संचालन में समस्या तो है, या फिर पिचिंग में समस्या है, या फिर क्लियरली आप ये कहिए कि भाई जिस तरीके से मशीनरी पे BJP का कब्जा है या जिस तरीके के संसाधन BJP के पास हैं, ईडी IT को इसमें नहीं भूलना चाहिए। उन तमाम स्थितियों के बाद अब हम आ, अपनी एक पार्टी, अपना एक कैडर और अपने वो लोग जो आइडियोलॉजिकली बहुत ज्यादा मजबूत हों उनको तैयार करने की कोशिश कर रहे हैं। अगर आप इस स्टैंड के साथ आगे बढ़ रहे हैं तो ये स्टैंड आप क्लियर करिए, लेकिन एक आदमी छोड़ के चला जाता है, उसके बाद आप उस आदमी पर टीका टिप्पणी करते हैं, वो टीका टिप्पणी सही हो सकती है, इस बात में कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन जो समय चल रहा है वो समय बिल्कुल गलत है। अरे भाई, तमाम विपक्षी पार्टियां मिलकर एक INDIA alliance का इन्होंने गठन किया, जिस तरीके से टिकट बट रहे हैं कई जगहों पे क्लियर ही नहीं है। समाजवादी पार्टी एक जगह पे तीन तीन बार टिकट बदल रही है, Congress ने अमेठी रायबरेली तक से टिकट की अब तक घोषणा नहीं की है।
परसेप्शन क्या बन रहा है? मीडिया आपके हाथों में है नहीं और मीडिया किसी के हाथों में नहीं होना चाहिए। मीडिया सरकार के कंट्रोल में है, लेकिन ये दुर्भाग्यपूर्ण स्थिति है, BJP BJP के कंट्रोल में है। गो, गोदी मीडिया जो है केवल BJP को दिखाती है, मीडिया आपके पास है नहीं। आपकी जो हरकतें हैं उसके कारण सोशल मीडिया पे भी आप कुछ निर्माण कर नहीं पा रहे हैं। भारत जोड़ो यात्रा जब चला गया उसके बाद सोशल मीडिया पे ही क्या मजबूत कैंपेन Congress ने या विपक्षी दलों ने आ, सामने रखा है लोगों के, ये बताइए। सही या गलत की बात नहीं है, मामला परसेप्शन का है। इस देश के तमाम लोग पॉलिटिकली इंटेलिजेंट नहीं हैं। इस देश का तमाम वोटर ये बात नहीं समझता है कि जातीय जनगणना की बात rahul gandhi उठा रहे हैं, अगर ये हो गया तो करोड़ों लोगों की अस्मिता का सवाल जो है वो हल हो जाएगा। इलेक्टोरल बॉन्ड से जो चंदा आ रहा है इसमें पॉलिटिकल और कॉर्पोरेट का गठजोड़ है। ये सारी बातें सही है, लेकिन तमाम लोग इस बात को नहीं समझते हैं। आप जो समझाना चाह रहे हैं आपको तैयार करना पड़ेगा। महात्मा गांधी जब सत्याग्रह करते थे वो कहते थे मैं अपने सत्याग्रहियों को तैयार कर रहा हूं। आपने तैयारी क्या की है? और इन सब की जड़ में आप माने ना माने ये मानना पड़ेगा तमाम लोगों को, जब मंदिर मंदिर दर्शन चल रहे थे, जब सॉफ्ट हिंदुत्व का भोंडा प्रदर्शन किया जा रहा था, तब ऐसे लोगों को जगह मिली थी। और आज जब वो चीज नहीं दिख रही है, ये लोग छोड़ के जा रहे हैं और ऐसे समय में जा रहे हैं। भारतीय जनता पार्टी इन लोगों को शायद पहले भी बुला सकती थी, ये लोग पहले भी जा सकते थे, लेकिन तब ये लोग नहीं गए क्योंकि भारतीय जनता पार्टी एक स्ट्रेटजी के तहत चुनाव लड़ रही होगी। वो स्ट्रेटजी गलत हो सकती है, लेकिन स्ट्रेटजी तो है ना। आपके पास तो कोई स्ट्रेटजी ही नहीं दिख रही है। अरे स्ट्रेटजी नहीं दिख रही है तो भी कम से कम जो लोग आपके साथ हैं, जो लोग आपका समर्थन करना चाहते हैं, या जो लोग कम से कम आप जो कह रहे हैं उस वो कहते रहे हैं, क्योंकि आप पहले व्यक्ति नहीं है जो अस्मिता के संघर्ष पर आगे बढ़े। आप तो मंदिरों में घूम रहे थे, तो दर्शन कर रहे थे, तमाम लोग सोशल मीडिया पर लिख रहे थे, उन लोगों को तो कुछ बल दीजिए, उन लोगों को तो कोई शब्द दीजिए कि भाई आपका स्टैंड क्या है। कोई स्टैंड नहीं है। तो ये निर्बलता, ये कमजोरी मुझे लगता है विपक्षी पार्टियों की दिख रही है और इसका असर उनको लोकसभा चुनावों में हो सकता है। आम आदमी मुद्दों पर वोट करे ये तमाम लोग चाहते हैं, आ, मुद्दों की जीत हो चुनावों में ये तमाम लोग चाहते हैं, लेकिन होगा क्या? जानते तो हम सब कुछ है ना। 2014 में किन मुद्दों पर वोटिंग हुई, 2019 में किन मुद्दों पर वोटिंग हुई और 2024 में किन मुद्दों पर वोटिंग होगी। बाकी और बातें आगे सवालों में की जाएंगी।
बिल्कुल। पंकज जी, इसी न्यूज रूम में हम लोगों ने कई बार ये बात की है कि मुद्दों की कमी नहीं है। जो युवाओं के मुद्दे हैं, महिलाओं के मुद्दे हैं, रोजगार के मुद्दे हैं, लेकिन मुद्दे बनते हैं मंदिर, मस्जिद, जात, ये सारी चीजें जो हैं। क्या जो युवाओं के मुद्दे हैं, लोगों के मुद्दे हैं, Congress हो या फिर कोई भी विपक्षी दल, उसको मुद्दा चुनाव का एक तो बना नहीं पा रही है। और इनके पास जो तेज तर्रार नेता थे, क्योंकि आप देखिए vijender singh काफी तेजी से वो अटैक भी कर रहे थे जबकि आंदोलन चल रहा था। gourav vallabh का आपको याद होगा, वो सबसे बेहतरीन प्रवक्ता माने जा रहे थे क्योंकि हिस्ट्री के साथ, फैक्ट के साथ बातें रखते थे। sanjay nirupam भी काफी तेज प्रवक्ता, अच्छा बोलने वाले वो माने जाते हैं।
ऐसे लोग जिनके जरिए मैसेज पहुंच सकता है वो अब जस्ट चुनाव के पहले छोड़ करके जा रहे हैं। और एक चीज और देखने को मिल रही है सबके बयानों से कि ये कह रहे हैं कि आला कमान हमारी सुनता नहीं है, असंतुष्टि है इन लोगों के बीच में, ये केवल सोशल मीडिया पे माहौल देख के टिकट दे देते हैं। क्या ये माहौल भांप नहीं पा रही है Congress, या फिर विपक्ष की जहां तक बात है, या फिर ये देखना ही नहीं चाहते हैं और इस बात में है कि चलो मुद्दा है तो जनता तो वोट दे ही देगी?
देखिए, Congress की आधिकारिक जो प्रतिक्रिया होगी वो तो Congress देगी, लेकिन जहां तक मैं समझता हूं कि किसी भी चुनाव में, हमने चौदह भी देखा, उन्नीस भी देखा, चौबीस भी देख रहे हैं या उसके पहले भी, ऐन चुनाव के समय बड़े पैमाने पर लोग इधर से उधर जाते हैं, उसमें सीधे सीधे उनका स्वार्थ होता है। स्वार्थ क्या होता है वो आपने देखा है कि gourav vallabh पार्टी छोड़ते हैं और तुरंत दूसरे ही दिन वो भारतीय जनता पार्टी में शामिल हो जाते हैं। vijender singh रात में सोने के पहले rahul gandhi के पक्ष में ट्वीट करते हैं और सुबह उठते हैं तो उन्हें लगता है कि किसी गलत प्लेटफॉर्म पर हैं। इसका मतलब है कि ये सारी जो बातें हैं, इस बात में इसका दम तब होता जब आप पार्टी में विषय को उठाकर इस पर संघर्ष करते। यानी जैसे जैसे मैं gourav vallabh के पत्र को बड़ी मैंने गंभीरता से पढ़ा और मुझे साफ लगा कि यह स्वार्थ के कागज पर कुटिलता की स्याही से लिखा गया पत्र है, क्योंकि जब Congress पार्टी ने सामाजिक न्याय के प्रश्न को रायपुर अधिवेशन में उठाया तो gourav vallabh जी वहां मौजूद थे। उन्होंने पार्टी के अंदर इस पर कोई डिबेट नहीं की कि जाति जनगणना के प्रश्न पर हमें आगे नहीं बढ़ना चाहिए, लगातार इसके साथ थे। अचानक उन्हें चौबीस घंटे में समझ में आया कि नहीं नहीं ये तो ठीक नहीं है। Sanatan का उन्होंने सवाल उठा, मुझे नहीं लगता कि Congress पार्टी के इतिहास में या कभी भी किसी ने Sanatan को गाली दी है। हाँ, ए I D M K और डी एम के या तमिलनाडु की तमाम पार्टियां हैं जिनका Sanatan से विरोध रहा है एक ऐतिहासिक संदर्भ में, क्योंकि उन्नीसवीं बीसवीं शताब्दी में Sanatan का नाम लेकर लोगों को मंदिर प्रवेश से वंचित किया गया, उन्हें पढ़ने लिखने से वंचित किया गया, उन्हें तालाबों से पानी नहीं लेने दिया गया। उस संदर्भ में डॉक्टर अंबेडकर ने भी Sanatan की आलोचना की है, पेरियार ने भी आलोचना की है। चूंकि तमिलनाडु में द्रविड़ आंदोलन आज़ादी के पहले से जस्टिस मूवमेंट के समय से मजबूत है, तो वो उस पर सवाल उठाते रहे। और डीएमके वाजपेयी सरकार के साथ भी छह साल थी और उस समय भी पेरियार उनके नेता थे, यही बातें वो कहा करते थे। तो अचानक Sanatan की बात वो कर रहे हैं जब, और ये कह रहे हैं कि मैं मंदिर में जाना बड़ा नहीं जाना बड़ा गलत था, तो फिर ये भी देखना चाहिए कि Sanatan के जो शीर्ष पर बैठे चार शंकराचार्य हैं वो भी नहीं गए। उन्होंने भी कहा कि ये अधूरा मंदिर है, ये शास्त्र सम्मत नहीं है। तो अब ये बताएं कि Congress पार्टी ने Sanatan का विरोध किया या शंकराचार्य की मान्यता के साथ खड़ी रहकर वहां नहीं गई। कुल मिला के इन इनकी पूरी बात को अब सोचिए, वो वेल्थ क्रिएशन की बात कर रहे हैं। जिस समय इस देश में ये तय है कि जो क्रोनी कैपिटलिज्म है उसके जरिए बड़े पैमाने पर संसाधनों की लूट हुई है, और अपने पिछले तमाम ट्वीट्स वो देखें, चूंकि वो अर्थशास्त्र के प्रोफेसर हैं तो वो खुद जानते हैं कि इस देश में अगर वेल्थ क्रिएशन हुआ होता तो अस्सी फीसदी लोग पाँच किलो राशन के लिए मोहताज नहीं होते। तो जो वेल्थ क्रिएशन का वो सवाल उठा रहे हैं कि साहब, मैं सीधी सी बात है, वो कह रहे हैं कि मैं अडानी और अंबानी को गाली नहीं दे सकता हूं।
अडानी और अंबानी हैं कौन? वो इस देश के सार्वजनिक संपत्तियों को लूटने वाले, सरकार की मदद से लूटने वाले दो चेहरे हैं, इसलिए उनकी आलोचना हो रही है। उनसे कोई निजी दुश्मनी की बात नहीं है। और ना Congress पार्टी ने कभी ये कहा कि हम जो है निजी उद्यम पर हम किसी तरह का प्रतिबंध लगाएंगे। तो gourav vallabh कह क्या रहे हैं? अगर वो कुछ कह रहे होते तो उस पर बात होती, लेकिन वो 24 घंटे के अंदर उन्होंने उधर लेटर लिखा और इधर भाजपा में वो शामिल हो गए। तो वो ये कहना चाह रहे हैं सिर्फ, इसका मतलब भारतीय जनता पार्टी की इस गेम के साथ है कि साहब Congress तो Sanatan विरोधी है, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी के पास, मैं इस बात को नहीं मानता कि इस समय मुद्दे नहीं बन रहे, गांव-गांव ये मुद्दा चंदा चोरी का या फिर इलेक्टोरल बॉन्ड का पहुंच गया है। अगर आपके पास गांव से कोई रिश्ता हो तो कृपया फोन करके पूछ लीजिए, चर्चा हो रही है। मुद्दे बनते क्यों नहीं है? क्योंकि मुद्दे हम मीडिया में देखते हैं और मीडिया आपने खुद बताया किस तरह से कंट्रोल्ड है, किनके हाथ में कंट्रोल है। तो विपक्ष में, विपक्ष के परिसर में अकेले राजनीतिक दल नहीं होते, विपक्ष के परिसर, परिसर में मीडिया भी होता है, विपक्ष के परिसर में चुनाव आयोग भी होता है, विपक्ष के परिसर में न्यायपालिका भी होती है, जो सरकारों पर अंकुश लगाते हैं। यानी सरकार अगर संविधान सम्मत काम नहीं कर रही तो उस पर अंकुश लगाने वाली तमाम संस्थाएं वो विपक्ष का हिस्सा होती है। तो अकेले राजनीतिक दल प्रेस कॉन्फ्रेंस कर सकते हैं, लेकिन अगर मीडिया, जिसे हम मुख्य धारा का मीडिया कहते हैं, अगर उसे बहुत आगे नहीं बढ़ाता है तो मुद्दा नहीं बनेगा। और पहले इसलिए बन जाता था कि अगर कभी वीपी सिंह सिर्फ कह देते थे कि मेरे पास कागज है बोफोर्स का, तो सारी हेडलाइन बन जाती थी। ये अलग बात है कि बाद में सारे आरोप झूठे साबित हुए। या हमने 2014 के पहले देखा कि जो भी आरोप लगता था सरकार पर, मनमोहन सरकार पर, इस्तीफे होते थे, मंत्रियों को जेल जाना पड़ता था, सारे लगातार मीडिया इसको बड़ा-बड़ा हेडलाइन छापता था और ये सरकार उस पर कार्रवाई करती थी। आज इलेक्टोरल बॉन्ड का इतना बड़ा मुद्दा आ गया, एक दो अखबारों को छोड़ दीजिए तो इस पर कोई चर्चा ही नहीं है। तो अब सवाल है कि अब केवल राजनीतिक दल एक अनाथों की तरह काम कर रहे हैं, और सही बात है कि मुद्दा बनाने के लिए उन्हें बहुत मेहनत करनी पड़ेगी, ये सही है, लेकिन gourav vallabh को आप नहीं रोक सकते, क्योंकि अगर उनकी BJP से बात हो गई है या विजय या बॉक्सर विजेंद्र अगर वो रात में सो रहे हैं और उन्हें रात में कोई सपना आ रहा है तो फिर आप ऐसे लोगों को तो नहीं रोक सकते। और ख़ास तौर पर जब भारतीय जनता पार्टी भय और स्वार्थ दोनों का इस्तेमाल कर रही है और बड़े पैमाने पर कर रही है, इसके बावजूद आखिर क्या वजह है कि भारतीय जनता पार्टी के तमाम लोग छोड़ के Congress चले गए या दूसरे दलों में चले गए, ये भी इसी समय हो रहा। तो मेरा ख्याल है कोई इतनी बड़ी बात नहीं है। gourav vallabh को Congress ने जिस तरह से एक मौका दिया कि साहब आप पढ़े लिखे हैं तो ठीक है आ जाइए, चुनाव भी लड़ लीजिए, 2019 में भी लड़ा दिया, दो हज़ार चौबीस तेईस में भी लड़ा दिया, राष्ट्रीय प्रवक्ता भी बना दिए। तो Congress की गलती यह है कि जिन लोगों ने पार्टी में एक लंबे समय तक घिसा नहीं, उनको थोड़ा अवसर जल्दी दे देते हैं कि अरे साहब ये तो पढ़े लिखे लोग हैं। मुझे लगता है गलती यहाँ है, बाकी बाकी आप उनको नहीं रोक सकते। और इससे कोई मुझे लगता है नहीं है कि इससे कोई बहुत बड़ा फर्क पड़ने वाला है।
हाँ, ये ये जमीन से कटे हुए वाली जो बात है कि सोशल मीडिया पे माहौल देख के टिकट दे देते हैं या फिर उनको आगे बढ़ा देते हैं, ये आरोप बहुत लग रहा है सर, इस पे क्या कहेंगे?
यही बात पॉइंट है। देखिए क्या है ना कि आप रोक नहीं सकते, और मैंने हंड्रेड परसेंट कहा आप चाहे vijender singh ने जिस तरीके से BJP ज्वाइन किया हो या फिर सोशल मीडिया पे भी कई आ, समाज वीर थे जो पहले कुछ और लिखा करते थे और एक रात में उनकी आइडियोलॉजी चेंज हो गई। चाहे आप gourav vallabh की बात करें, एक साल पहले मैंने ही उनका इंटरव्यू किया हुआ था, एक Congress प्रदर्शन कर रही थी जिसमें gourav vallabh ने कहा है, मैं चाहता हूं ये वीडियो चले और दर्शक देखे भी, जिसमें gourav vallabh कह रहे हैं कि rahul gandhi एकमात्र ईमानदार नेता हैं, हम चाहते हैं वो आएं और देश को संभालें, क्योंकि rahul gandhi narendra modi की आंखों में आंखें डालकर सवाल पूछते हैं कि अरुणाचल ने हमारी जमीन क्यों कब्जाई, साठ हजार सरकारी पद खाली क्यों पड़े हुए हैं, महंगाई आसमान क्यों छू रही है। ये gourav vallabh के शब्द हैं। वेल्थ क्रिएशन की बात gourav vallabh ने की एक साल पहले मेरे साथ इंटरव्यू में। gourav vallabh ने वेल्थ क्रिएटर्स जिनकी वो बात कर रहे होंगे इस चिट्ठी में, उनको गरियाया था, आलोचना की थी। इसका मतलब ये हुआ है ना। समस्या ये है, क्या ये वो समय है जब आप gourav vallabh सही हैं कि गलत हैं, gourav vallabh की आइडियोलॉजी क्या है या विजेंद्र की आइडियोलॉजी क्या है, ये डिस्कस करें। समय वो नहीं है। देखिए, वर्ल्ड कप फाइनल चल रहा हो और उस वक्त जो टीम का कैप्टन है, क्रिकेट टीम का कैप्टन है, वो ये कहे कि अभी देखते हैं यार ये आदमी फिट नहीं है, इस आदमी को ट्राई कर लेते हैं। ट्राई करने का दौर नहीं है साहब ये। और स्ट्रेटजी, अब आप स्ट्रेटजी बनाने का दौर नहीं है, ये एग्जीक्यूशन का दौर है। चार सालों में एक बार वर्ल्ड कप आता है, पांच सालों में एक बार लोकसभा के चुनाव आते हैं। पांच सालों तक आपने क्या किया? आपको क्यों नहीं पता कि gourav vallabh जातीय जनगणना की बात जब आप उठाएंगे तो gourav vallabh जैसे लोग विचलित हो सकते हैं। आपको क्यों नहीं पता कि vijender singh को अगर आप लोकसभा टिकट डिनाई करेंगे किसी एक सीट से तो वो विचलित हो सकते हैं। इसमें एक चीज और है ध्यान देने वाली कि 25 लोग जिन्होंने भारतीय जनता पार्टी को ज्वाइन किया, उनमें से तेईस, उन तमाम लोगों के खिलाफ ईडी वगैरह की जांच हो रही थी, तेईस लोगों के खिलाफ ईडी ने क्लोज कर दिया, मामला बंद कर दिया। तो आपको यह पता है कि भारतीय जनता पार्टी के पास पूरी मशीनरी है, भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में एजेंसीज काम कर रही हैं, भारतीय जनता का कंट्रोल गोदी मीडिया के ऊपर है, जहां एक एंकर चीख चीख के चिल्ला चिल्ला के कहती है मैं करूंगी अपने पीएम को डिफेंड। अरे ये स्थिति है, ये स्थिति आपको पता नहीं है क्या? इन स्थितियों को बताकर आप क्या हासिल कर लेंगे? आप अब, अब, अब इन तमाम स्थितियों के बीच में से आपको एक स्ट्रेटजी निकालनी चाहिए और आप अफोर्ड नहीं कर सकते हैं कोई भी गलती या कोई भी ऐसा मूव जिससे आपके खिलाफ परसेप्शन निर्माण का एक मौका मिले, एक संभावना भारतीय जनता पार्टी को दिखे या आपके विपक्षी को दिखे। और मुझे यह लगता है कि लगातार स्लॉग ओवर्स में Congress या विपक्षी दल जो हैं वो फुल टॉस फेंके जा रहे हैं, स्लॉग हिटिंग हो रही है और वो सिक्सर जा रहा है और ये नुकसान करेगा, कॉस्ट करेगा।
बिल्कुल। अ, संदीप जी देखिए, बिल्कुल सही बात है कि बहुत पावर, बहुत ताकत, पैसा सब कुछ है भारतीय जनता पार्टी के पास, कितना कोई रोकेगा Congress के नेताओं को। लेकिन वहीं हम आम आदमी पार्टी का भी उदाहरण देख रहे हैं। आम आदमी पार्टी पे बहुत अटैकिंग है, आप देखिए एक के बाद एक नेता जेल गए, मुख्यमंत्री तक जेल में चले गए, लेकिन उस तरह से आम आदमी पार्टी में पलायन देखने को नहीं मिल रहा है जिस तरह से Congress में है। और जिस भय की बात हो रही है, जिस लोभ की बात हो रही है, क्या पार्टी अपने नेताओं को उस भय से सुरक्षा उस तरह से नहीं दे पा रही है? जी सर।
निवेदिता, इस सवाल का जवाब पहले मैं दे दूं, फिर संदीप के पास आप जाएंगे। आम आदमी पार्टी का आपने जिक्र किया, आम आदमी पार्टी का एक भी स्टैंड आप दिखा दीजिए जो सामाजिक न्याय से जुड़ा हुआ हो। आम आदमी पार्टी ने अपने स्टैंड में कोई तब्दीली नहीं की। आम आदमी पार्टी की पूरी राजनीति जो चलती रही है वो सत्ता में कैसे स्थापित हो और अपने करियर ग्राफ को, अपने पॉलिटिकल ग्राफ को कैसे बढ़ाएं, उस चीज को देखती है। आम आदमी पार्टी ने पहला चुनाव लड़ा, सरकार बनाई, दूसरा चुनाव लड़ा, सरकार बनाई, तीसरा चुनाव लड़ा, सरकार बनाई। नई पार्टी है तो तमाम लोगों को वो चीजें मिल रही हैं जो चीजें उनको चाहिए। Congress की बात अलग है, इसमें मैं बिल्कुल भी Congress की राजनीति को गलत नहीं कह रहा हूं, Congress के विमर्शों को गलत नहीं कह रहा हूं। vijender singh या फिर आपके gourav vallabh या फिर sanjay nirupam जैसे जो लोग हैं या प्रमोद कृष्णन जैसे जो लोग थे, बोझ जो थे, इन लोगों के बारे में वसीम बरेलवी साहब का एक शेर है कि तू छोड़ रहा है तो खता इसमें तेरी क्या, हर शख्स मेरा साथ निभा भी नहीं सकता। लेकिन अब अरविंद केजरीवाल या आम आदमी पार्टी का साथ फिलहाल सभी कोई निभा सकते हैं क्योंकि उनके पास ऑफर करने के लिए कुछ है। Congress के पास फिलहाल ऑफर करने के लिए कुछ नहीं है। सर एक एक लाइन बस मैं कंप्लीट कर लूं।
इस, इस, हाँ,
लेकिन समस्या यह है कि Congress जिस समय में आकर फंस गई है, ये चुनावों से ठीक पहले का दौर है और आप अफोर्ड नहीं कर सकते हैं गलतियां। तमाम लोग मतलब ये सपना पाले रहे कि हम सबसे बड़े नेता हैं, हम सबसे बड़ी पार्टी हैं, लेकिन ये बात बिल्कुल फैक्ट है कि प्राइम ऑपोजिशन पार्टी जो है वो Congress है। और narendra modi या पूरे BJP का इकोसिस्टम भी जानता है कि प्राइम ऑपोजिशन लीडर जो है वो rahul gandhi है। तो मेन टारगेट हमेशा rahul gandhi या Congress पर होगा, है ना। तो उस उस केस में आपकी स्ट्रेटजी, आपके मूव, आपका शॉट सिलेक्शन, आपके बॉल कैसी गेंदबाजी आपको करनी है, कैसी बैटिंग, वो आपको बड़े बड़े काबिल तरीके से आपको सोचना होगा। आप उनको लूज बॉल्स नहीं दे सकते हैं, आप खराब शॉट नहीं खेल सकते, आप अफोर्ड नहीं कर सकते। तो आम आदमी पार्टी के साथ आपने जो ये कंपेयर किया है, ये मुझे थोड़ा सा नावाजिब लगा, इसलिए मैंने ये बात बोली।
एक लाइन बस मैं जोड़ दूं कि पंजाब में आम आदमी पार्टी के सांसद और एक विधायक, अकेला सांसद था, वो भारतीय जनता पार्टी में चले गए, तो ऐसा कुछ नहीं है। बाकी आप
देखिए अभी लेकिन ईडी की कार्रवाई, सारी चीजों को बहुत कोशिश हुई कि भ्रष्टाचारी साबित करने की, लेकिन फैक्ट ये भी है सर कि आम आदमी पार्टी ने जिस तरह से दिल्ली माहौल बनाया वो चीज अब इनके पॉजिटिव में भी जा रही है। आप ये ध्यान दीजिए कि लोग आ रहे हैं कि नहीं यार गलत तो हो रहा है और माहौल बना है केजरीवाल के लिए। और क्या इसी तरह की कुछ रणनीति Congress क्यों नहीं अपना रही? क्योंकि ये पूरी बातचीत में ये बार बार सामने आया है कि आप अफोर्ड नहीं कर सकते हैं, लेकिन उस तरह से बचाने सुरक्षा के उपाय आपके कहाँ हैं वो भी तो नहीं नजर आ रहा है।
देखिए, सुरक्षा के उपाय अब Congress चाहती भी नहीं है, rahul gandhi चाहती नहीं कि सुरक्षा का कोई उपाय निकाला जाए ऐसे लोगों के लिए जो दलितों के खिलाफ हों, जो पिछड़ों के खिलाफ हों, जो अल्पसंख्यकों के खिलाफ हों, आदिवासियों के खिलाफ। ऐसे लोग जो चाहते ही नहीं कि दलितों को हक मिले, ऐसे जो मतलब पिछड़े अल्पसंख्यकों को हक मिले, उनका Congress, उनकी Congress को अब जरूरत भी नहीं है। rahul gandhi साफ कह चुके हैं कि जो जो आरएसएस की आइडियोलॉजी या मनुवादी व्यवस्था की जो आइडियोलॉजी है उससे उसके साथ चलना चाहता है, उसको Congress को उसकी जरूरत है ही नहीं। और जो कह रहे हैं कि ये लड़ाई सिर्फ 2024 की, 2024 तक की लड़ाई नहीं है। Congress Congress अपनी एक विचारधारा, अपने एक कैडर जो काफ़ी लंबे समय से तैयार नहीं कर पाई, अब वो एक लाइन जो सामाजिक न्याय की लाइन है उस पर चलकर चल रही है। और जिस तरीके से
सर, पार्टी नहीं रहेगी तो फिर विचारधारा कैसे आप आगे बढ़ाएंगे?
देखिए विचार विचारधारा से पार्टी बनी है, बहुजन समाज पार्टी विचारधारा से बनी, कैडर से बनी है, क्यों नहीं बनी?
आप देखिए मायावती एकदम शांत पड़ी हुई है इस समय।
जब एक जब एक जब एक कैडर होता है, एक मूवमेंट होता है, बड़े आंदोलन होते हैं, तो उसके उस वो उससे कार्यकर्ता जुड़ता है। कार्यकर्ताओं के अंदर एक एक सोच पैदा होती है। जो कहा जाता था कि Congress ठाकुर ब्राह्मण बनियों की पार्टी है, शुरू से कहा गया है कि Congress ठाकुर ब्राह्मण बनियों की पार्टी है। अब rahul gandhi ये कहना चाहते हैं कि दलित दलित भी आकर Congress के अंदर ये है कि दलितों की भी पार्टी है। जिस जिस गाँव के अंदर जब एक गाँव पूरा चमारों का एक गाँव होता है, उसमें बोला जाता है कि अगर वो वोट दे दे तो सिर्फ हमारा वोट तो फिर मायावती के उसमें गिना जाता है। rahul gandhi ये चाहते हैं कि उनका वोट सिर्फ उनको वो कहीं भी वोट डालें, ऐसा ना है कि मायावती, वो चाहते हैं कि वो हक से बोले कि नहीं Congress मेरी पार्टी है। तो इस लड़ाई को rahul gandhi हासिल करना चाहते हैं, जीतना चाहते हैं कि इस दलित आदमी जो चमार, धोबी, वाल्मीकि, ये लोग कहें आके कि हाँ Congress हमारी पार्टी है। जो सीवर में आदमी आदमी उतर रहा है वो कहे कि हाँ Congress मेरी पार्टी है, मेरी आवाज़ उठाती है। और उन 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 पदों पर भी Congress ऐसे लोगों को लाना चाहती है और इन लोगों को मतलब जाने दे, कोई ऐसा असुरक्षा Congress को नहीं है, जिसको जाना है जहाँ जाए। और rahul gandhi ये बात कई बार कह चुके हैं कि जो दलितों के खिलाफ होगा उसकी जरूरत हमें नहीं है। और vijender singh, gourav vallabh, इनकी कोई विचारधारा है? इनकी किस बात की विचारधारा है? और रही बात पता करने की, Congress को पता करना, ये तो तरीके होते हैं, चुनावी तो तरीके होते हैं कि कौन अपना है कौन पराया, पता लग जाता है लोगों को। गोदी मीडिया में वो तो न्यूज़ नहीं आ रही है जो राजस्थान से Congress में ज्वाइन कर रहे हैं, जो पंजाब से Congress ज्वाइन कर रहे हैं, जो बिहार से Congress ज्वाइन कर रहे हैं, दक्षिण भारत से Congress ज्वाइन कर रहे हैं, वो तो खबरें गोदी मीडिया नहीं दिखाता है।
नहीं, दक्षिण भारत में भी ऐसा माहौल है।
क्यों? क्योंकि नहीं Congress की बात है, rahul gandhi, और वो rahul gandhi जो अडानी अंबानी से भी लड़ रहा है, जो सामाजिक न्याय की लड़ाई भी अपनी लड़ाई लड़ रहा है, उससे सब कुल मिला के उसको फंसाने की साजिश है और कुछ नहीं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी किस हर तरीके से एक एजेंडा स्थापित करना चाहते हैं कि देश के अंदर गा, जो गांधी की पॉलिटिक्स है उस पर हमेशा प्रहार हो। और गांधी की पॉलिटिक्स या आप कहें rahul gandhi की पॉलिटिक्स देश के अंदर नया अंबेडकर, नया भगत सिंह, नया महात्मा गांधी पैदा करने की पॉलिटिक्स है।
जी जी सर।
देखिए निवेदिता, एक चीज़ मैं ऐड करूं, 2022 में नरेंद्र मोदी का एक बयान आया था, छपा था अखबारों में कि focus on rights made us weak.
अच्छा।
75 सालों में अधिकारों पे जो हमारा फोकस था उसने हमको कमज़ोर कर दिया है।
हाँ।
तो दो हज़ार और अगले 25 सालों तक हमको ज़्यादा कर्तव्य, ज़्यादा निष्ठा, इस तरह के शब्दों का उन्होंने प्रयोग किया, इस पे फोकस करेंगे। जो पूरा रवैया, चाल, चरित्र और चेहरे की जो बात करते हैं वो आरएसएस से उपजी पार्टी है भारतीय जनता पार्टी, मतलब उस आइडियोलॉजी से। और आरएसएस का जो प्रादुर्भाव हुआ वो हिटलर और मुसोलिनी जैसे तानाशाहों से खाद पानी पाकर हुआ। इस कारण से 2024 का लोकसभा चुनाव केवल राजनीतिक पार्टियों का चुनाव नहीं है। राजनीतिक पार्टियां तो वो खिलाड़ी हैं जो इस मैदान में उतरी हुई हैं। ये लोकसभा चुनाव उन तमाम लोगों के लिए है जो नागरिक अधिकारों में विश्वास करते हैं, जो संविधान में विश्वास करते हैं, जो लोकतंत्र में विश्वास करते हैं। इस कारण से मैं बार-बार ये कह रहा हूं कि विपक्षी पार्टियां अफोर्ड नहीं कर सकती हैं इतनी छोटी सी भी गलती।
संदीप ने अभी कहा कि राजस्थान से जो आई उसकी खबर तो गोदी मीडिया ने नहीं चलाई। अरे आपने अपेक्षा की थी क्या? किसी ने अपेक्षा की थी कि गोदी मीडिया चलाएगी? कोई अपेक्षा करता है क्या गोदी मीडिया ऑपोजिशन के पक्ष में कोई खबर चला दे? आप अब विश्लेषण कर लीजिए सात दिनों का निकाल के, वो नहीं करेगी। और अगर अब तक आपको अपेक्षा है तो आप मूर्ख हैं, तो आपकी आप क्या ही स्ट्रेटजी बनाएंगे? जो चीजें तय हैं, फिक्स, एक होता है ना कांस्टेंट और एक होता है वेरिएबल गणित के अंदर। तो जो चीजें कांस्टेंट हो चुकी हैं कि गोदी मीडिया सरकार के इशारे पर, भारतीय जनता पार्टी के इशारे पर उसके कार्यक्रम तय होंगे, उससे आप अपेक्षाएं नहीं रख सकते हैं। आप बिल्कुल अपेक्षा नहीं रख सकते हैं कि पॉपुलर मीडियम, चाहे वो सिनेमा हो, वो आपके पक्ष में कोई माहौल तैयार करेगा, या आपके पक्ष में माहौल तैयार करने का मतलब है समाज का निर्माण उस तरीके से करेगा, वो नहीं करेगा। ये सब कॉन्स्टेंट्स हैं। उन कॉन्स्टेंट्स की मौजूदगी में ईडी, आईटी, ये BJP को फायदा पहुंचाने वाले मूव्स करेगा, ये अब कांस्टेंट है। इन कांस्टेंट की मौजूदगी में आप बिल्कुल भी अफोर्ड नहीं कर सकते इतनी छोटी सी भी गलती। ये मेरा मुख्य पॉइंट है, क्योंकि 2024 का लोकसभा चुनाव केवल ऐसे ना देखा जाए कि किसी किन्हीं पार्टियों के बीच का चुनाव है। ये चुनाव लोकतंत्र के हिमायतियों के बीच और लोकतंत्र का विरोध करने वाले के बीच का चुनाव है। ये चुनाव उन लोगों का चुनाव है जो एक हाथ में संविधान की प्रस्तावना रखते हैं, संविधान रखते हैं, उसके हक में बात उठाते हैं, दूसरी तरफ वो लोग जो संविधान को हमेशा गालियां देते रहे। तो इस हाँ, जो बदलना चाहते हैं, संविधान को गालियां देती रही आरएसएस भाई, तो इस कारण से ये चुनाव बहुत इंपॉर्टेंट है और राजनीतिक पार्टियों को केवल इसमें अपना स्टेक इस तरीके से नहीं देखना चाहिए।
बदलना चाहते हैं। अनंत अनंत हेगड़े अनंत अनंत हेगड़े जैसे।
और यही तो कारण है ना कि तमाम विपक्षी पार्टियां तमाम मतभेदों और मनभेदों को भुलाकर एक होने की कोशिश कर रही हैं और लड़ रही हैं। तो इन चुनावों की ग्रेविटी बहुत बड़ी है, इन चुनावों में स्टेक पर बहुत कुछ बहुत बड़ा लगा हुआ है। इस कारण से जो पार्टियां हैं वो गलती अफोर्ड नहीं कर सकती, ना भाजपा ना Congress. और भाजपा अपनी तरफ से गलतियां नहीं कर रही है, क्योंकि भाजपा का पूरा खेल ही प्रोपेगेंडा पे चलता है। ये बात हम कई बार अपनी वीडियोस में कर चुके हैं, कई बार न्यूज़ रूम में कर चुके हैं। तो भाजपा तो अपने स्ट्रांग जोन में खेल रही है, विपक्षी पार्टियों को भी अपने स्ट्रांग जोन में खेलना होगा। They just can not afford doing these silly mistakes and that's it.
बिल्कुल कहा जाता है और सही बात है कि राजनीति में फेरबदल चलता रहता है, दल बदल चलता रहता है, लेकिन अभी जो हो रहा है उसको सर हमारे यहाँ भोजपुरी में कहते हैं घिनावन। इतना घिन आ जाए कि अब आप देखिए क्या है कि वोटर दो तरह के हैं, एक जो किसी पार्टी वाले समर्थक वोटर हैं और दूसरे हैं जो कि काम देख रहे हैं, माहौल देख रहे हैं, उस हिसाब से वोट करेंगे। दूसरे वालों को इतना घिना दीजिए, उनको इतनी घिन आ जाए कि वो वोट ही नहीं करेंगे और समर्थक तो अपने वोट देने वाले हैं ही। तो कुछ ऐसा इस समय देश में चल रहा है। और अभी आप देखिए कि जो खबरों की बात हुई कि दल बदल अगर की बात है तो खुद आप देखिए भारतीय जनता पार्टी को भी लोग छोड़ के जा रहे हैं। वो खबरें आप लोगों के पास नहीं पहुंची, इसीलिए हम बता देते हैं, क्योंकि आज के वक्त में यह भी देखा जा रहा है कि विपक्ष से सरकार उतनी परेशान नहीं जितना एक यूट्यूबर के वीडियो से हो जा रही है। तो हम इसी यूट्यूब वीडियो के जरिए आपको बता देते हैं कि दक्षिण भारत में आप देखिए एक के बाद एक लगातार भारतीय जनता पार्टी को छोड़ करके नेता Congress में शामिल हो रहे हैं। इतना ही नहीं, मध्य प्रदेश में भी देखने को मिला कि उमा भारती के जो पूर्व समर्थक थे वो भी आ गए। गुजरात में इस समय क्षत्रिय पूरे नाराज हैं भारतीय जनता पार्टी से, इस स्तर पे नाराज हैं कि मुख्यमंत्री को प्रधानमंत्री से मीटिंग करनी पड़ रही है और अब जाकर के बानवे क्षत्रिय लीडर्स के साथ मिलकर के ये लोग बातचीत करेंगे कि हमें माफ कर दो। स्थिति ये है और ये खबरें जो हैं आपके सामने नहीं आई हैं, आगे आती रहें, इसके लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक भी कर दें। बहुत शुक्रिया, बहुत धन्यवाद।